Welcome back my YouTube family. कैसे हैं आप लोग? आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। आज हम बात करने वाले हैं पत्तेदार सब्जियों के बारे में। ये देखिए मेरी हरी हरी लहलाती कितनी सुंदर प्याजें हैं ये। हरी प्याज हैं, आप सभी जानते होंगे इनके फ़ायदों के बारे में, बहुत ही हेल्दी होती हैं ये। और सीज़न के अकॉर्डिंग अगर हम फ्रूट्स और सब्जियां खाते हैं तो बहुत ही अच्छा रहता है। उसमें ज़्यादा पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड की जो डालने की जो वो चांसेस कम हो जाते हैं। तो क्योंकि सीज़न के अकॉर्डिंग इजीली हो जाती हैं तो इसमें ये चांसेस कम हो जाते हैं। तो हमें सीज़न के अकॉर्डिंग ही सब्जियां और फ्रूट्स खाने चाहिए। और सर्दियों में पत्तेदार सब्जियां अमृत के समान होती हैं। आप लगा सकते हैं, जैसे हरी प्याज है और दिखाती हूँ मैं हरा धनिया, देखिए कितना सुंदर और फ्रेश है हरा धनिया। और पालक, पालक को आप अपने किसी भी तरह अपने उसमें डाइट में शामिल कर सकते हैं। आप इसका सूप बना सकते हैं, इसकी सब्जी बना सकते हैं, भाजी बना सकते हैं, साग बना सकते हैं इसका, पालक पनीर बना लो, पालक कौन बना लो, या फिर आप इसे कच्चा भी सैलेड में खा सकते हैं। इसकी जो टेंडर टेंडर जो कच्ची कच्ची पत्तियाँ होती हैं ना, उनको अगर आप ऐसे खाते हो, डायरेक्टली कंज्यूम करते हो, तो इससे क्या होता है कि ये बहुत ही अच्छी होती हैं। जैसे बॉईल करने के बाद में कोई भी सब्जी होती है तो उसका थोड़ा सा न्यूट्रिशन कम हो जाता है, और कच्ची अगर आप ऐसे खाओगे तो ये बहुत ही हेल्दी रहेंगी। और ये ऐसे कच्ची आप अपनी खुद की उगाई हुई ही, ऑर्गेनिकली उगाई हुई ही खा सकते हैं। मार्केट से लाई हुई आप कच्ची पालक नहीं खा सकते हैं। आ, नहीं पता उसमें क्या डाला है क्या नहीं डाला है। तो और आप अपने खुद ने उगा रखी है और फ्रेश है वो, और उसको हैंड टू हैंड आप तोड़कर अगर उसे कंज्यूम करोगे, खाओगे, तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रहेगी आपके लिए। और ये देखिए पालक का पूरा खेत बना हुआ है मेरा, बहुत ही शानदार लगा हुआ है। और ये मेथी मैंने हार्वेस्ट कर ली थी, थर्ड आ गई है, फोर्थ हो गई मेथी, हरी प्याज, हरा धनिया, पालक और ये मेथी। मेथी भी बहुत अच्छी आप उगा सकते हैं, अभी पराठे वराठे बनाओ, सब्जी बनाओ, कैसे भी खाओ। और फिर आ जाता है लहसुन। हरा लहसुन बहुत हेल्दी होता है, हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा होता है ये, और डायबिटीज़ के लिए भी बहुत अच्छा होता है, तो आप इसे भी ज़रूर ग्रो कर सकते हैं। और भी काफ़ी सारी सब्जियां जैसे बथुआ है और सरसों का साग है, गाजर का जो पत्ते होते हैं ना वो भी होती हैं, और लेट्यूस होते हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के। तो ये पत्ते वाली सब्जियां आप ज़रूर ऐड कीजिए अपने गार्डन में, जिससे कि आप इसके पूरे फ़ायदे उठा सको। पिछले चार पाँच साल से, हाँ, एक धनिया को छोड़कर, धनिया मुझे समर्स में मेरे यहाँ पे नहीं होता है, तो एक धनिया को छोड़कर मैंने कोई भी हरी सब्जी, पत्ते वाली सब्जी मैंने नहीं खरीदी है।
गोभी भी मैंने नहीं ख़रीदी है। सीज़न के अकॉर्डिंग ही हम गोभी खाते हैं तो हमारी खूब अच्छी गोभी हो जाती है। और मूलियाँ भी नहीं ख़रीदी हैं मैंने चार पाँच साल से। और टमाटर तो क्या आ, समर्स में मुझे ख़रीदने पड़ जाते हैं। और ये चीज़ें मैंने नहीं ख़रीदी हैं। लौकी नहीं ख़रीदी है मैंने काफ़ी टाइम से। लौकी मेरे घर पे ही होती है और जब होती है तभी खाते हैं हम लोग। और काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी जो कि मैंने मार्केट से नहीं ख़रीदी, काफ़ी टाइम हो गया है। तो आप इन पत्ते वाली सब्जियों को ज़रूर ऐड कीजिए और पूरी सर्दियों फिर इसका मज़ा लीजिए। अभी भी आप इन्हें आराम से उगा सकते हो, ये पूरी सर्दियों में उग सकती हैं ये सब्ज़ियाँ, ऐसा नहीं है कि आप लेट हो गए हो। और सबसे बड़ी बात है कि जल्दी हार्वेस्ट करने के लिए मिल जाती हैं आपको। और फिर आप आराम से बिना झिझक आप इसे खाइए। किसी भी खेत में जाओगे आप बिना उसको वॉश किए या बिना वॉश किए तो उसे आप बिल्कुल ही नहीं खा सकते हो। नहीं पता आपको उस पर क्या डाला है, क्या हुआ, वो बहुत हार्मफुल हो सकता है तो आप उसे वॉश की कर कर ही खा सकते हो। आप अपने गार्डन में लगी हुई सब्ज़ी, ऑर्गेनिकली लगी हुई सब्ज़ी आप तोड़ कर खा सकते हो, आपके बच्चे खा सकते हैं और उसकी कोई टेंशन नहीं होगी आपकी। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।